ननकू लगभग तौरते वे अपने टोले में पहुंचा था। देखकर आ रहा था। उसके आदमी ने साल भर से खटिया पकड़ी हुई थी। और इसी वज़ा से धनिया जुट्टी भैस हो गई थी। तभी घर की देलीज के पहुंचते ही ननकू एक जटके से अपनी सोच से बाहर आ गया था। तभी उस नचेडी का जोदर ने आगर उसकी कोली भर ली थी। ताडी सतो कन्ना हिला देंगे बे। मालिक न भुवन के पास होने के खुशी माम को पैसा दिया गा जोदर। लेकिन पहला भुवन से तो मिल ले। ये बोलकर ननकू ने भुवन की तलाश में अपने नेगाहों को चारो ओर तोड़ाया। तभी छोबड़ी के अंदर से भुवन तोड़ता हुआ आया और अपने बाबू के पैरों में जھुक्या। ननको ने तुरंद भुवन को अपने पैरों से उठाकर अपने कल्ये से लगा लिया तुमने ता हमारा सीना गरब से चौड़ा कर दिया भुवन पूरे टॉले का नाम रोसन कर दिया रे भुवन ननको ने भाव विपोर होकर भुवन को अपने सीने में दबा लिया था साथ में खड़ी गुलब या टुकर टुकर अपने बापू की ओर ही देख रही थी आज तक तो उसने सिर्फ अपने बापू को तारी के नशे में घर में चल लाते और कभी-कभी उसके मेहतारी को पीटते वे देखा था इतना प्यार उडेलता हुआ बापू तो उसने आज पहली बार ही देखा था बापू सब आपके आशिरवात से ही ओपाया अगर तुम पढ़ने के लिए टोले से बाहर नहीं भेजते तो मैं भी इन खेतों में ही मजूरी कर रहा हुता भूवन अपने बापू से अलग होते वेटा बैटा तेरे नसीब में पढ़ लिख कर कुछ पन न लिखा है तभी तु पढ़ पाया नहीं तो टोले के आदे लोग तो शहरों में जाकर मजूदी कर रहे है और आदे यहां चौधरी के खेतों में बेगारी कर रहे है ननकू ने अफसूस भरिस्वर में बोला बापू मुझे भी अब शहर जाना है यहां रहकर तो मैं भी बेगारी करूँगा सिंदिगी पर शच शहर में जाकर कुछ कर सकूँ भवन अपने बापू के साथ अब एक खटिया पर बैठ चुका था लेकिन मालिक ने तो तुम्हें कल से खेतों पर बुलाया है मैं उन्हें क्या बोलूँ ननको के चैरे पर आचाना की चिंता के बादल को मड़ा है बापू अगर मुझसे भी बेगारी करवानी थी तो फिर इतना पढ़ाने लखाने की क्या जरूरत थी अनपढ़ रहकर मैं मजूरी अच्छा से कर लेता लेकिन अब अपनी पढ़ाई का सदुपे हो करके कुछ करना चाहता हूँ कुछ बदना चाहता हूँ बवन ने कातर निगाहों से अपने बाबू की ओर देखते वेगा तब इगजोदर उन बाप बेटे के सिर पर आकर फिर से नाचने लगा था वन जरा इन शराबी कवाबियों से निपट कर आता हूँ कलती से इनके सामने मूँ भाड़ दिया कि मालिक ने तोरे पास होने के खोशी में हमको रुपिया दिया है अभी ससुर इतनी जल्दी पीछा नहीं छोड़ने बाले हैं ये बोल कर ननकु खटिया से उठकर गजोधर के बगलगीर होकर वहाँ से शराबियों की टोली की और रुखसत हो गया ननकु और गजोधर ने अभी मटकी से निकाल कर ताड़ी पीना शुरू किया ही था किस सामने से अपने कमर पर गमच्छा पांधे वे लल्लन आता हुआ नजर आ गया लल्लन की उस गाउं के सभी टोलों में तूती बोलती थी नदी से बालू रेत की अवैद खुदाई करके गाड़ी भर भर कर शहर बेचता था और नोटों में खेल रहा था इस आदमी ने कभी इंसान को इंसान नहीं समझादा ये मनखूस लल्ला नी धर काया आ रहा है ननकु भाया कजोदर संशय भरी आवास में बोला पता नहीं इस ससुर को किसी दूसरे की खुशी फूटी आँख नहीं सुआती है ननकु भी उसे देखकर एक बार तो सिहर उठा था काओ ननकु लड़के का बिहा फिट कर दिये हो गया जो घर सा ढोलकी की थाप सुनाई पड़ रही है और तु यहाँ ताडी की मटकी खोले बैठा है ललन किसी हादे सी मतवाली चाल चलते वे उनके करीब आकर खड़ा हो गया था उसके पास आते ही ननकु और कचोतर एक तम से हड़बढ़ा कर खड़े हो गए ओ ओ हमरा लड़का पूरे जिले में आख कॉलेज में वला है बाबू बस उसी के खुशी आपस में भाट रहे थे लनकु ने थीमी आफास में बोला इसमें तनी खुशी मनाने की बात का है वे तो लड़का कौन साब जिले का कलेक्टर बन गया है जो पूरे टोले को सर पर उठा रखा है खड़नी तो से भी चौदरी के खेतों में मजूरी है ललन ने तंज मारते वेगा ओका मजूरी नहीं कराएंगे बाबू उस सहर भेजेंगे कुछ बंजाएगा शहर जाकर ननकु ने सर चुकाई हुए ही जबाब दिया शहर जाकर सवाजी रिक्षा चलाने से अच्छा है कि उसे या तो मेरे काम में रेट से भरी डोगरी ढोने के काम में लगा दे या फिर चौदरी के खेतों में उसे फावड़ा चलाने को बोल इतने उच्चे सपने तुझे सपनों में भी नहीं देखने चाहिए अपनिक समझ आया कि नहीं ललन बोलते वे पिलकुल ननको के सर पे आख़डा हुआ था उगर नसीद में होगा बाबु तो वो ये हम्माली भी कर लेगा उस बच्चे पर चौदरी साब का भी आशिरवाद है ननको की आवाज का ते बार इस बार कुछ बदल सा गया था साले दो कोड़ी के आदमी ललन के आगे उची आवाज में और सर उठाकर बात करता है तेरा ये जटी हल सा लॉंड आफसर बनकर नाचेगा हमारे सर पर ननको पता नहीं क्यों अचानक से इतना खुस्सा आ गया कि उसने ननको की गिरेबान पकड़ने में भी कोई संकोच नहीं किया बाबू छोड़ दो ननको को अज खुशी के मौके पर कुछ जादा बोल गया आगे से कभी तुमारी शान में कौनों गुस्ताकी नहीं होगी तभी कजोदर उसके आगे अपने दोनों हाथ चोड़ कर खड़ा हो गया था समझालो उसको कि जड़ा हवा में न उड़े पाम की जीवती कभी सर का ताज नहीं बना करती सलो तुमारे बाब दादा मर गया हमारी चाकरी करते वे और तुम चले हमारी बराबरी करने के लिए सलकु ने अभी तक ननकु की किरेबान को छोड़ा नहीं था सबने देखने का हक तो हम गरीबों को भी है बापू ननकु मैं पता नहीं कहां से इतनी हिमता रही थी कि वो अच ललन सिंग से सुभान तराजी कर बैठा लेकिन अभी ननकु की बात पूरी हुई ही थी कि ललन ने एक जटके के साथ उसे पीछे के और तका दिया तो समीद में पिछी मिट्टी पर जाकर ननकु का सर टकराया ललन ने चलती हुई निगाहों से उसे खूरा और अभी अपनी धोकरों में उसे लेने ही वाला था कि अगजोधर एक आएक ललन के पाउं में गिर पड़ा गजोधर ललन के पाउं से लिपड़ ही गया था समझाले अपने अस पिल्ले को तुपारा कभी हमसे अस्वान लड़ाने की हिम्मत ना करे और पूरे टोले में आग लगा दूँगा ये बोलकर ललन ने अपने पाउं को एक जटका दिया जिससे कजोधर एक जटके से पीछे की ओर गिरा ललन ने एक बार फिर से जलती हुई निगाहों से ननकू को घूरा और लंबी-लंबी डग भरता हुआ अपनी तंभ भरी चाल को चलता हुआ उनके निगाहों से कुछ ही पलों में दूर हो गया ललन सिंग के जाते कजोधर दोड़ कर ननकू के पास पहुचा और उसे समीन से उठाने लगा लोकन को कभी हमरी खुशी बरतास नहीं होगी ननकू इसलिए ननके अगाडी आना चाहिए ननके पिछाडी कजोधर ने ननकू को उठाते हुएगा ननकू के चेहरे पर इस वक्त जिल्लत और अत्मान के निशान दूर से ही देखे जा सकते थे इस बात का टोले में किसी को पता नहीं चलना चाहिए खास कर भुवन को थो बिल्कुल भी नहीं पता चलना चाहिए अगर उसने अपने मन में कवनों काट पान ली तो फिर जिन्द के मैं कुछ कर नहीं पाएगा कचोधर ननकू ने इतने इस जिल्लत के बाद भी अभी अपने होश नहीं खोई थे मैं समझता हूं ननकू भाया यह जिल्लत और पेज़ जती और हमारे सपनों का कुचलना तो हम लोग सदियों से सहते आएए अज कुछ नया तो हुआ नहीं यह कोई पहली बार थोड़ी ना हुआ है कचोधर ने उदास और खिन्द सवर में का सही कह रहे हो कचोधर हम लोगी यह सब नसीब में लिखा कर क्यों लाएए यह बोलकर ननकू ने ताड़ी की मटकी को उठा कर ही अपने मूँ से लगा लिया था कचोधर इस वक्त पसों से तुकुर तुकुर देख रहा था बोगन रागे का करने की सोचव तुम तो पुरे जिले में अववल आयो तुम तो कुछ भी कर सकते हो उसके बाबू के खटिया सोटते ही उस दोले के सबसे समझदार का का उसके पास आकर बैठ चुके थे का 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 पूरा नाम शाम प्रजापती था बारवी जमात तक पढ़ने के बाद दिल्ली चले गए थे वो भी घर पर बिना बताए इकलोते बेटे के इस तरह से गायब होने से का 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 की महतारी ने असमा ही घटिया पकड़ ली थी का का की महतारी डोले से हर आने जाने वाले आदमी से बस अपने बेटे के बारे में ही पूछती रहती ये सब तब तक चलता रहा जब तक का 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 ने शहर से महतारी के लिए पहला मनी ओर्डर नहीं बेच दिया तब जाकर पूरे टोले को पता चला था कि काका दिल्ली में कोई काम कर रहे हैं और कुशल से लेकिन बाद में पता चला कि काका शहर जाकर बस रिक्षा चला करी अपना पेट बालते थे उसी से अपना पेट काट कर जो बचा पाते थे उसे महतारी के नाम मनिया ओर्डर कर देते थे यही सोच रहे है काका कि अब आगे क्या करें बापू से इसी बारे में बात कर रहे थे कि वो गजोदर जाचा बापू को ताड़ी पिलाने के वास्ते ले गए भुवन ने काका की ओर देख कर गा तेरे बापू को लाखन के खेट से आगे कुछ नहीं मालूम भुवन यह तुझे ही सोचना है कि तुझे आगे क्या करना है तु तो पूरे चले में अबवल आया है तेरी तो सरकार भी कोई ना कोई मदद जरूर कर देगी तो किसे सरकारी नोकरी की तैयारी क्यों नी करता है काका ने भुवन को बोला गरीबन के कौन सरकार मदद कर रहा काका जिले में प्रधम आये हैं लेकिन अबी तक सरकार का कोई कुट्ता भी अमारी चाहत पूछने नहीं आया काका भूवन ने काका की और निराशा से देखने वेगा पेटा सरकार तो गरीबन के पास बस पांच साल में एक बार ही आती है हाकी के सबरे दिना मैं ही सरकार और उसके हाकिमों के पास जाना पड़ता है जहां भी जाना होगा मैं चलूँगा तुमारे साथ तो अपने बापू को दाड़ी के नशे में मस्त रहने दे तेरा ये काका तेरी मेहनत को इस चोधरी के खेतों की मिट्टी में मिलने नहीं देगा भूवन बेटा काका ये का जोश में और आवेश में एक साथ ही आ गए थे भूवन भी सहमती में अपने सर को हिला रहा था तभी भूवन ने देखा कि आगन में उसकी महतरी का मंगल कीत कारेक्रम समाप्ध हो गया है और उसकी माई अब टोले की सबी औरतों को पताशे बाटने में चुट गई थी भूवन भी उटकर अब अपने जोपड़े में जाने लगा था